So hello dosto, welcome back to my channel. And दोस्तों Mi 11 Lite 4G smartphone के अंदर Android 12 Based MIUI 13 का Stable Update कंपनी ने रोल आउट करना स्टार्ट कर दिया है। तो दोस्तों आज के इस video में इस स्मार्टफोन में ये जो अपडेट आया है इसके बाद हमें कौन से कौन से फीचर्स देखने को मिल जाएंगे इस video में आगे आपको बताने वाला हूँ, तो video में एंड तक बने रहे। तो दोस्तों सबसे पहले इस अपडेट की फीचर्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो इसमें new security patch, Mi Sans font, new MIUI 13 control center and काफ़ी सारे नए वॉलपेपर्स यहाँ पे देखने को मिले हैं। साथ ही इस अपडेट के बाद आपको जनवरी 2022 के मंथ का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच देखने को मिल जाएगा, सिस्टम सिक्योरिटी और यूजर प्राइवेसी को इंक्रीज करने के लिए। एंड एक इंपॉर्टेंट बात, अपने स्मार्टफोन को अपडेट करने के बाद फैक्ट्री रीसेट करना पड़ सकता है, इसलिए आप इंपॉर्टेंट डाटा का बैकअप जरूर से ले लेना अपडेट करने से पहले। इसके अलावा इस अपडेट का फर्मवेयर वर्जन है MIUI 13.0.2.0.SKQMIXM और साइज है 2.9 GB का। और इस अपडेट को आप अपने स्मार्टफोन में वाईफाई के थ्रू इंस्टॉल कर सकते हो। बेसिकली ये अपडेट अभी ग्लोबल यूजर्स के लिए है, बट बड़ी जल्दी इंडिया में भी रोल आउट हो जाएगा। हो सके तो हमें नेक्स्ट वीक तक ये इंडिया में भी देखने को मिल जाए। एंड ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी, अच्छी लगी तो एक लाइक जरूर करें, चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। बाकी दोस्तों आप चाहे तो मुझे ट्विटर और इंस्टाग्राम दोनों में ही फॉलो कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक देखने को मिल जाएगा। बाकी मैं मिलता हूँ आपसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।